तो क्या हाल है दोस्तों मेरा नाम है प्रेवन गेरला आप देख रहे हैं टीटूएंस यूटूब चैनल मुंबाइकर निखिल के बीच में जो फुल कॉंट्रवर्सी चल रही है उसके फुल स्टोरी में आपको ये वीडियो में बताने वाला हूं तो जल से जल नीचे लाल बटन पर क्लिक कर लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो और उसके बा बनाने में ये वीडियो तो जल से जल नीचे लाइक कर लिजे कमेंट करिए अगर आपका सवाल या सुजा हो रहेगा कुछ तो कोई भी चीज अगर आपको कुछ भी बोलना है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लिजे मेरा जो व्यू रहेगा हूँ मैं कमेंट म वाला हूँ वो आपको step by step बताने वाला हूँ जो भी चीज़ें हुई है वो starting से end तक जैसे मैं आपको बता है कि मैं start से लेकि end तक आपको सारी चीज़े बताऊंगा तो पहला जो पढ़ा हो गाता है वो यहात है कि जिद अवकात दर्जा और बहुत सारी चीज़ें initiate किये है on YouTube जिद होनी चाहिए यह एक phrase है जो उनके बहुत दिल के करीब है और उनके वज़े से और यह phrases के वज़े से और यह terms के वज़े से यह words के वज़े से बहुत जादा उनका एक बड़ा campaign चलता है YouTube पे बहुत जादा बड़ा campaign चलता है YouTube पे और ultimately they are earning good amount of money out of all these campaigns ठीक है तो उनक merchandise भी बिखता है और बहुत सारे अलग-अलग चीजें हैं जो उनके वज़े से चलते हैं दिल के करीब ultimately यह सारी चीजें तो यह सारी चीजें तो चल रहे थे अची तरीके से एक साल से यह लोग यह काम कर रहे थे एंसर फ्रेजस पे तो अचानक से एक बड़ी protein company जिसका ना making his point of view and making his point that they have stolen their wordings and making money and they are making good amount of money तो उसके वज़े से बहुत बढ़ गए यह बाते हैं और ultimately यह चीजें जो हैं यह अलग लेवल पर चली गए तो यह तो किस्सा चली रहा था अचानक से इसके बीच में एक मुंबई कर निखिल के इंस्टाग्राम पे मुंबई कर निखिल क वित मसल ब्लेज प्रमोटिंग डेट फ्रेज जिद्धी हूं मैं उसके बाद नाव इट आल स्टाटेड यह सारी चीजें अलग लेवल पर चली गए और अलग लेवल पर यह जो यूएसी और मसल ब्लेज के बीच में चल रहा था वो तो चली रहा था उसके बारे में अभी यूज कर रहे थे और वो उन्होंने अलग अलग चीजें अन्होंने कमेंट्स में लिखना चालू कि अपने वीडियो के अपने व्लॉग्स के तो लेकिन पबलिक सब जानते है पबलिक शानी है एकदम और पबलिक सब जानती है क्यूंकि अल्टिमेटली भी नो देम्सिंस लॉंग टाइम बैक तो हम लोग उनको पता है हम लोग को पता है कि वो दोनों कौन हैं और वो दोनों कहां से कहां पर पहुचे हैं उन्हों हम दोनों हम लोग अनफॉलोड मुंबई का निखिल तो उन्होंने कमेंट में वो भी लिख दिया कि there are already I don't want to see any advertisement on Instagram there are already more than enough Instagram more than enough advertisement on Instagram ऐसे करके उन्होंने comment डाल दिया तो उस पे भी बड़क गई चीज़ है लेकिन अल्टिमेटली निखिल का कुछ comment नहीं आ रहता है इन सब चीज़ों पर निखिल वो इग्णोरिंग इचन एवरीटिंग और निखिल यूसी और प्रसाथ नेम इन इस व्लोग एंड में जो पोस्ट क्रेडिट वाला सीन रहता है उनका म्यूजिक के बाद उन्होंने एक यूस कर दिया यूसी वेंट लाइव ऑन देर यूट्यूब एंड इंस्टाग्राम एस वेल एन अल्टिमेटली यह भी बहुत बड़ा हो गया है और बहुत गंदा हो होता जा रहा है तो as far as Nikhil point of views जो concern हो रहा है तो उस पर Nikhil has stated that he will not comment on this from now onwards तो हम लोग आशा करते हैं कि वो नहीं करें अच्छा नहीं लग रहा है as a viewer as a subscriber of both of them लेगन मुझे मज़े मज़ा नहीं आ रहा है मैंने comment भी किया निखिल के vlogs पर तो आशा करता हो कि आपको ये वीडियो पूरी information मिली होगी मैंने अपना point of view नीचे comment में पिन करके डाल दू सिर्फ sad news और सिर्फ बोलते हैं नेगेटिव नहीं news आएंगी मेरे चैनल पर अलग-अलग news आएंगी हर एक news आएगी तो जल से जल आजए यार मेरे चैनल पर और सब्सक्राइब करें बेल आइकन को भी दबाईए और लाइक करें वीडियो को पूरा information आपको बता दिया है जो भी आगे चीजें होगे इन दोनों के बीच में यहां कुछ भी होगा कहीं पे भी फर्स्ट यहां सेकेंड यहां अच्छा वीडियो तो बनाऊंगा ही बनाऊंगा मैं और आपको पूरी information देने की पूरी ट्राय करूँगा तिल देन साइनिंग ओफ दिस प्रवीन गेरि